हेलो एवरीवन, मैं Shailja Joshi स्वागत करती हूं आपका World's Top Education में। बॉलीवुड सुपरस्टार ranveer singh लेकर आ रहे हैं नया quiz show the big picture, तस्वीर से तकदीर तक। आज हम इस वीडियो में इस शो के फॉर्मेट को जानेंगे और साथ में कुछ विजुअल क्वेश्चंस और उनके आंसर्स भी जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बड़े पर्दे पर अपना कमाल दिखाने के बाद ranveer singh अब छोटे पर्दे पर डेब्यू करने जा रहे हैं। ranveer का पहला show the big picture Colors TV पर आएगा और इस शो का promo रिलीज हो गया है और कलर्स टीवी ने इसे सोशल मीडिया पर शेयर भी किया है। इस शो को बनीजय एशिया और ITV studios global entertainment BV द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है। promo में ranveer singh ने क्विज के फॉर्मेट को अपने ही अंदाज में समझाया है। वे कहते हैं कि तस्वीरों में मिलेंगे सवाल और जवाबों में मिलेंगे करोड़। शो का टैगलाइन है तस्वीर से तकदीर तक। इस शो में भाग लेने वाले कंटेस्टेंट्स के नॉलेज के साथ विजुअल मेमोरी को परखा जाएगा। ranveer singh कहते हैं कि देखा जाए तो खेल बस नजर का है। शो में कंटेस्टेंट्स को कुछ तस्वीरों को दिखाया जाएगा और उसी से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। हर सवाल के साथ चार ऑप्शंस भी होंगे। ऐसे विजुअल्स पर आधारित बारह सवाल पूछे जाएंगे। हर पिक्चर की कीमत लाखों में होगी। इन सवालों के सही जवाब देने वाले को करोड़ों में इनाम दिए जाएंगे। इस दौरान उन्हें तीन लाइफलाइंस भी दी जाएंगी जिन्हें वे इस्तेमाल कर सकते हैं। डिजिटल दर्शकों का मनोरंजन करने के लिए the big picture वूट और जियो पर भी स्ट्रीम होगा। इतना ही नहीं, इस शो का इंटरैक्टिव फॉर्मेट दर्शकों को अपने घर बैठकर आराम से खेलने का और बड़े प्राइजेस जीतने का मौका भी देगा। यानी आप इस खेल को ऑनलाइन खेलकर एक अच्छी खासी धनराशि भी जीत सकते हैं। In short, the big picture का प्ले अलोंग होगा। तैयार रहिए। शो अगले महीने यानी अगस्त में टीवी पर टेलीकास्ट होने की संभावना है। सूत्रों के अनुसार यह शो हफ्ते में दो दिन सैटरडे और संडे को टेलीकास्ट होगा। इसकी टाइमिंग रात आठ बजे की होगी और इसके छब्बीस एपिसोड्स प्रसारित होंगे। कोई भी बदलाव होगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूंगी। आप लोगों को यह जानने की दिलचस्पी होगी कि पिक्चर्स में से आंसर्स कैसे खोजने हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक पिक्चर दिखाई गई है जिसमें घोड़े पर सवार योद्धा का स्टैच्यू है और आपका प्रश्न है, तस्वीर को देखकर बताइए इस योद्धा की मृत्यु कैसे हुई। Looking at the picture, tell how this warrior died. दरअसल हर योद्धा की घोड़े पर सवार मूर्ति उसके वीरगति प्राप्त करने की कहानी को बयां करती है। घोड़े की आगे की दोनों टांगे हवा में हो तो इसका तात्पर्य है कि योद्धा युद्ध भूमि में लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे।
घोड़े की आगे की एक टांग हवा में हो तो इसका तात्पर्य है कि युद्ध के दौरान जख्मी होने की वजह से युद्ध के बाद उनकी मृत्यु हुई थी। और घोड़े की चारों टांगे जमीन पर हो तो इसका तात्पर्य है कि योद्धा की मृत्यु प्राकृतिक कारणों से हुई थी। इस तस्वीर में घोड़े की एक टांग हवा में है, यानी युद्ध के दौरान योद्धा जख्मी हुए और युद्ध के बाद घावों की वजह से उनकी मृत्यु हुई। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक पिक्चर दिखाई गई है जिसमें एक जानवर की आंख है और आपका प्रश्न है, तस्वीर को देखकर बताइए कि यह किस जानवर की आंख है। Look at the picture and tell which animal's eye is this. आप ध्यान से देखेंगे तो इस आंख की पुतली यानी प्यूपिल का शेप डब्लू जैसा है। इससे आपको पता चलेगा कि यह तस्वीर एक कटल फिश की है, क्योंकि केवल कटल फिश के आंखों की पुतली डब्लू शेप की होती है। इस शेप की वजह से लाइट कई अलग-अलग डायरेक्शन से आंखों में प्रवेश कर सकती है और उससे इमेज कॉन्ट्रास्ट और डिस्टेंस विजन को बूस्ट मिलता है। इस तरह के आपके नॉलेज के साथ आपके विजुअल मेमोरी पर आधारित क्वेश्चंस the big picture में पूछे जाएंगे। इस तरह के क्वेश्चंस पर मैं वीडियोस भी बनाऊंगी। इस शो के रजिस्ट्रेशंस कब होंगे, सिलेक्शन का क्या प्रोसेस होगा और प्ले अलोंग कैसे होगा, ऐसे कई सवालों के जवाब के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल WORLD'S TOP EDUCATION से। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे अगले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। आपके कोई भी क्वेरीज हों तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक दीजिए और शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।